नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava और हम एक नई पहल शुरू करने जा रहे हैं जिस कार्यक्रम का नाम है इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन। यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे तो हम साप्ताहिक एक ऑर्गेनाइजेशन को यहाँ कवर करेंगे। ये क्लास वीकली रहेगी और एक एक ऑर्गेनाइजेशन को बहुत थरोली यहाँ हम पढ़ेंगे। ऐसा पढ़ेंगे कि जिससे आपको क्लास में ही उन चीज़ों के बारे में याद भी हो जाए और आप ऐसी समझ भी विकसित कर पाएँ कि भाई इन ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए क्या मुद्दे हैं, क्या उद्देश्य हैं इनके, इनसे जुड़े हुए कौन-कौन से क्षेत्र हैं, इनका जो मुख्य आधार क्षेत्र है वो क्या है, इनमें कमियां क्या हैं, इनकी जो सीमाएं हैं वो क्या है और इससे जो है वैश्विक स्तर पर क्या फ़र्क पड़ता है, भारत को क्या इससे फ़ायदा मिल सकता है और बाकी देशों को इससे क्या फ़र्क होता है, इन सारी चीज़ों की बहुत अच्छे से समीक्षा करेंगे। तो आज का जो टॉपिक हमने लिया है वो लिया है BRICS नेशन के बारे में, जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो इसी को कहा जाता है BRICS. तो ये वैसे तो आप लोगों को पता है कि भाई BRICS जो है, जो नाम दिया गया है इसमें सारे जो नाम है अल्फ़ाबेट्स आपको दिख रहे होंगे। इन अल्फ़ाबेट्स पे कुछ देशों के जो है वहाँ के फ्लैग्स बने हुए हैं, झंडे बने हुए हैं। जैसे आपको यहाँ पर बी दिख रहा है, आर दिख रहा है, आई दिख रहा है, सी दिख रहा है, एस दिख रहा है। इनको कंबाइनली क्या कहा जाता है, BRICS कहा जाता है। तो ये BRICS में आपका जो सबसे पहले है वो आ जाता है ब्राजील है, बी से ब्राजील हो गया, आर से Russia, रूस हो गया आपका, फिर आई से इंडिया है, भारत, सी से चीन, China, और एस जो शब्द है यहां पर South Africa के बारे में बताता है, दक्षिण अफ्रीका यहां पर आ जाता है। तो ये तो हम सबको पता है कि भाई BRICS को अगर हम फुल फॉर्म देखते हैं तो इसमें ब्राजील, Russia, India, China और South Africa तो आता है। लेकिन इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, ये ऑर्गेनाइजेशन कब बनी, इन सारी चीज़ों पर विचार करेंगे। लेकिन उससे पहले हम इसके थोड़े से ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर जाते हैं, इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे जाते हैं कि भाई ये ऑर्गेनाइजेशन जो हम पढ़ रहे हैं इनकी हाल ही में समिट्स भी होती रहती हैं। तो ये समिट क्या होती है, इन समिट में कौन से देश होते हैं, किस तरीके से ये काम करता है, इन सारी चीज़ों पर अच्छे से समीक्षा करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके इतिहास की बात करते हैं। तो इस इतिहास को जानने से पहले आप थोड़ा सा पीछे जाएंगे, मतलब कब, जब हुआ दूसरा विश्व युद्ध। विश्व युद्ध चला 1939 से 1945 तक, उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 विश्व युद्ध लड़ा गया। 1945 में युद्ध खत्म होने के बाद एक ऑर्गेनाइजेशन, एक संगठन बना जिसको कहा जाता है यूनाइटेड नेशंस। यूनाइटेड नेशंस ने शांति जो है स्थापना करना चालू करी, लेकिन उस युद्ध के खत्म होने के बाद एक ऐसा युद्ध चालू हुआ जो जमीन पर नहीं लड़ा गया, जिसको शीत युद्ध कहा जाता है, कोल्ड वॉर कहा जाता है। ये कोल्ड वॉर क्या थी? तो ये वर्चस्व की लड़ाई थी कि हमारा वर्चस्व ज्यादा हो और ये जो डोमिनेंसी थी, हमारी हेजिमनी जो हो।
मतलब एक तरीके से नायकत्व जिसको कहा जाता है कि हम जो हैं ज्यादा मजबूत हैं, दूसरा देश कम मजबूत है। तो ये लड़ाई किन दो देशों के बीच में चलती रही, जिसको हम शीत युद्ध कहते हैं। तो हम यहां शीत युद्ध की बात कर रहे हैं। शीत युद्ध को ही क्या कहा जाता है? कोल्ड वॉर कहा जाता है। तो ये शीत युद्ध चलता रहा किन के बीच में? अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में। उस समय इसको यूएसएसआर कहा जाता था। सोवियत संघ की हम यहां पर बात कर रहे हैं और इस तरफ अगर हम बात करें तो यूएसए की बात की जा रही है। तो यूएसए और यूएसएसआर के बीच में बहुत सारा जो है जमीन पे तो युद्ध नहीं लड़ा गया, जिसको कोई दूसरा देश सपोर्ट कर रहा है तो यहां पर पहला देश उसको जाकर सपोर्ट करने लगता है। जैसे अफगानिस्तान के अंदर युद्ध हुए तो ये दोनों आपस में खींचातानी चलती रही, एक दूसरे से जो है शीत युद्ध में यही कहानी चलती रही कि दोनों ने एक दूसरे के साथ युद्ध नहीं लड़ा, लेकिन युद्ध चलता रहा। जो एक टेंशन होती है शीत युद्ध में, टेंशन बनी रहती है कि दोनों के बीच में तनाव उसी तरह से बरकरार रहा। तो ये जो चीज थी ये कब तक बनी रही? उन्नीस सौ इक्यानवे में आने के बाद। उन्नीस सौ इक्यानवे में आने के बाद जो यूएसएसआर था, सोवियत संघ था, वो टूट गया। और सोवियत संघ के टूटने के बाद इससे कई देश निकले। जो देश आज आप देख पा रहे हैं इसमें अभी भी जैसे रशिया यूक्रेन युद्ध जो है वो यूएसएसआर के ब्रेक होने के बाद ही हुआ कि यूक्रेन एक अलग देश आजाद हो गया। तो इसमें बहुत सारे देश निकले, जैसे अजरबैजान निकला है, कजाकिस्तान निकला है, रशिया निकला है, आपका तजिकिस्तान निकला है, किर्गिस्तान निकला है। ये सारे देश जो हैं ये यूएसएसआर हुआ करते थे और यूएसएसआर ब्रेकडाउन हुआ। और फिर ये जो चीज थी ये कब घटना हुई है? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई है। उन्नीस सौ इक्यानवे में जो शीत युद्ध था वो एक तरीके से खत्म हो गया। जब शीत युद्ध खत्म हो गया तो एक कौन बन गया? पावरफुल बन गया। अभी तो दो लोगों की तो लड़ाई हो रही थी, एक रशिया की जो सोवियत संघ उस समय हुआ करता था, सोवियत संघ, और दूसरा देश अमेरिका, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की हम बात कर रहे हैं। तो ये दोनों अपनी अपनी चीजें आगे बढ़ा रहा था। कोई मिसाइल पहले फेंक देता था कि मिसाइल हमारे पास आ गई है, हमने स्पेस मिशन लॉन्च कर दिया है। इस तरीके से खींचातानी और युद्ध की स्थिति इनके बीच में बनी रही। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ का जो है टूटना हुआ, ब्रेकडाउन हुआ, तो उसके बाद बहुत सारे देश निकले और यहां से अमेरिका जो है एक विश्व की एक बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया और अपने आप को सुपर पावर कहने लगा। तो इसके बाद क्या चीज हुई, जब भी आपकी जो जगत होता है या तो यूनिपोलर होता है, यूनिपोलर का मतलब तीन चीजें होती हैं, एक यूनिपोलैरिटी होती है, एक बायपोलर होता है कि दो गुटों में बटा हुआ हो। दो गुट मतलब जैसे कि रशिया के कुछ सपोर्टर हो जाएंगे, कुछ अमेरिका के सपोर्टर हो जाएंगे, कुछ चीन के सपोर्टर हो जाएंगे, या फिर कुछ भारत के सपोर्टर हो जाएंगे। तो ऐसे ये बायपोलर कहलाता है, मतलब दो देशों के पीछे कई देश चल रहे हैं। लेकिन एक चीज होती है यूनिपोलर। तो यूनिपोलर होने से क्या दिक्कत होता है, एक एक ही का पूरा का पूरा दबदबा। अब उसमें आ जाता है अमेरिका। उन्नीस में जब यूएसएसआर आपका सोवियत संघ टूटा तो सोवियत संघ के टूटने के साथ एक जो देश बन, बहुत बन, जो है अर्थव्यवस्था में भी ऊपर उभरा। और जो ये युद्ध था कि मतलब हम ही आगे हैं, हमने जो करना है हम, हमने कर लिया है, उसके अलावा कोई आगे नहीं है। तो अमेरिका यहां पर जो है अपने आप को सुपर पावर मानने लगा और था भी, क्योंकि और उसको कोई कंपटीशन देने में नहीं था। तो इस चीज का जो है बताया गया कि भाई ये जो चीज है ये काफी नुकसान करेगी अर्थव्यवस्थाओं को भी, देशों की इकोनॉमी को भी, मतलब वहां की अर्थव्यवस्थाओं के, वहां के विकास को, वहां की बहुत सारी चीजों, क्योंकि एक देश का अगर कहीं पर भी मोनोपोली हो जाती है, मतलब मान लिया जाए आप कहीं रहते हैं, उस उस जहां पर आप रह रहे हैं वहां पर अगर कोई बाजार है तो वहां पर तीन चार दुकानदार होंगे तो वो अलग-अलग दाम पर जो है अपनी सामग्री बेचते होंगे। लेकिन अगर कोई एक दुकानदार ऐसा हो जिसके पास सिर्फ उसी के पास वैसी चीज आती हो और आपको उसकी काफी डिमांड हो, तो वो जो मनचाही चीजें करेगा आपको उसमें पैसे में खरीदना पड़ेगा, इसको ही मोनोपोली कहा जाता है। तो ये जो चीज थी ये अमेरिका के साथ होती हुई दिख रही थी कि अमेरिका अर्थव्यवस्था के तौर पर भी बढ़ता जा रहा था और उसको काउंटर करने के लिए, यूएस की हेजेमनी को काउंटर करने के लिए कोई भी देश नहीं था। तो इस जगह पर जो है अलग-अलग अर्थशास्त्रियों ने जो है इस चीज को बताया कि भाई अमेरिका को काउंटर करने के लिए हमारे पास कुछ तो होना चाहिए। तो उस जगह पर जो है एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री थे जिनका नाम क्या था, तो हम उनकी बात कर रहे हैं जिम ओ नील की। जिम ओ नील अभी भी ब्रिटेन में हैं और अगर हम बात करें, इन्होंने सबसे पहली बार कही कि भाई अमेरिका को काउंटर करने के लिए कुछ ऐसे देश हों जिन देशों के बीच में कई तरह की समानताएं हों। तो इस इन्होंने सबसे पहली बार 2001 में ब्रिक का जो है कॉन्सेप्ट दिया था। उस समय इन्होंने जब कॉन्सेप्ट दिया था ब्रिक का, तब इसमें साउथ अफ्रीका नहीं हुआ करता था। इसमें इन्होंने ब्राजील को बताया, रशिया को बताया, इंडिया को बताया, चाइना को बताया। अगर आप पूरे विश्व की जनसंख्या को देखेंगे तो सबसे ज्यादा जनसंख्या आपको कहां मिलेगी? चीन में मिलेगी। चीन पहले नंबर पर है, दूसरे पर भारत है, और भारत कुछ ही दिन दूसरे पर रहेगा, बहुत ही जल्द ऊपर भी आने वाला है भारत। इसके अलावा तीसरे स्थान पर कौन मिलता है? तो तीसरे स्थान पर अगर हम बात करेंगे तो चीन में 19% से ज्यादा जो व्यक्ति हैं, मतलब पूरे विश्व भर में, वो चीनी है। फिर दूसरे नंबर पर भारतीय हैं, लगभग 17.5%। तो अब देखिए ये दोनों नेशन क्या इसमें आ रहे हैं? बिल्कुल आ रहे हैं। तो यहां पर आपका इंडिया भी आ गया, चाइना भी आ गया। बचे हुए कौन देश हैं? देखिए जनसंख्या के हिसाब से अगर हम बात करें तो भाई चीन तो सबसे पहले आ गया, चीन के बाद भारत आ जाता है, भारत के बाद अमेरिका आ जाता है, यूएसए आ जाता है।
अब यूएसए के बाद कौन आता है चौथे नंबर पर? तो इंडोनेशिया आता है। और इंडोनेशिया के बाद पांचवें स्थान पर आ जाता है ब्राजील। तो आ, अगर हम देखेंगे कि विश्व भर की जो पांच बड़ी जनसंख्या है वो किन देशों में है? चीन में है, भारत में है, अमेरिका में है, इंडोनेशिया में और ब्राजील में। इसमें भारत और चीन सबसे आगे हैं। तो यहां पर इन दोनों में काफी समानता है, इस ब्राजील में भी काफी समानता है। और अगर हम एरिया की बात करें, क्षेत्रफल की बात करें, तो सबसे आगे कौन है? Russia है। Russia के बाद आ जाता है कनाडा, कनाडा के बाद आपका यूएसए भी देखने मिलता है, फिर China देखने मिलता है, फिर आपका ब्राजील देखने मिलता है, छठवें पे ऑस्ट्रेलिया देखने मिलता है और सातवें पे आ जाता है भारत। तो मतलब अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल में, एरिया में ये देश आगे हैं। और अगर हम बात करें आपका जनसंख्या में, पॉपुलेशन में, तो जनसंख्या में हमको ये देश आगे देखने मिलते हैं। तो भाई ये जो चीज थी, जिम ओ नील ने ये सुझाया कि अगर देखा जाए कि अमेरिका को काउंटर करना है, क्योंकि अमेरिका की अर्थव्यवस्था भी काफी बड़ी थी, अमेरिका के पास बहुत अच्छा क्षेत्रफल भी है, अमेरिका के पास अच्छी खासी जनसंख्या भी है, और अमेरिका जो है सोवियत संघ को भी तोड़ने में सक्षम रहा। तो उस कोल्ड वॉर में, उस शीत युद्ध में विजयी कौन रहा? अमेरिका रहा। तो अमेरिका की मोनोपोली ना हो, इसलिए जो है कई अर्थशास्त्रियों ने इस टर्म की उत्पत्ति करी कि भाई ये सारे देश मिलकर सामने आना चाहिए, इनको एक तरीके से आपस में एक संगठन बनाना चाहिए जिससे ये यूएस की हेजेमनी को काउंटर कर सके। नहीं तो यूएस तो किसी के ऊपर भी अपने सैंक्शंस लगाने लगेगा, अपने हिसाब से काम करने लगेगा, तो कोई ना कोई ऐसा संगठन तो हो। तो यहां से ये सोच निकल कर आई। 2001 की घटना थी। 2006 में बताया गया यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली जो होती है वहां पर ये विचार और भी जो इन देशों के लोग थे उनमें भी ये बात हुई, और इसके बाद ये तय हो गया कि भाई इस तरह की कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाएगी। तो इसका आपको कारण समझ में आ रहा होगा कि इसके पीछे कहीं ना कहीं शीत युद्ध ही रहा, और शीत युद्ध के बाद जो अमेरिका की मोनोपोली हुई उसके कारण ब्रिक के बनने की घटना सामने आती है कि किसी तरह से अमेरिका को काउंटर किया जाए। तो बताया जाता है कि ये चार देश जो थे उसमें सबसे पहले तो ब्राजील था, Russia था, इंडिया था और China था। बाद में इसमें South Africa को ऐड किया गया। तो South Africa जो था इसके मूल सदस्यों में नहीं था, South Africa की बाद में एंट्री हुई है। तो अगर हम बात करें इनकी जो सबसे पहला सम्मेलन हुआ, मतलब ये 2006 में ये तय हो गया था कि भाई BRICS बनेगा और BRICS की एक आधिकारिक चीज हो गई थी। लेकिन इनकी जो पहली मीटिंग हुई, जो इनका पहला सम्मेलन हुआ, जिसमें देखिए मीटिंग और समिट में थोड़ा सा अंतर होता है। आपने समिट शब्द सुना होगा, समिट शब्द वहां इस्तेमाल किया जाता है जब किसी बड़े देश के कोई भी ऐसे व्यक्ति हो जो कि जिनके पास काफी आ, मतलब देश की कोई बहुत बड़ी शक्ति हो या पावर हो, मिनिस्टर्स हो, वो जब जाकर देश का कहीं पर प्रतिनिधित्व कर रहे होते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, तो उसको समिट कहा जाता है। अब दो दोस्त मिल रहे होंगे तो उनकी मीटिंग हो सकती है, उनकी बातचीत हो सकती है, लेकिन किसी भी बड़े देश के प्रधानमंत्री मिल रहे हैं, राष्ट्रपति मिल रहे हैं, तो हम उसको मीटिंग्स नहीं कहते, उनको समिट्स कहते हैं। तो ये जो मीटिंग हुई आपकी सबसे पहली मीटिंग इनकी, वैसे तो 2006 में बंद करना हो गया, लेकिन जो इनकी पहली मीटिंग हुई, पहला सम्मेलन हुआ BRICS का, वो किस था? इसमें देखिए साउथ अफ्रीका नहीं था, रशिया के अंदर ये हुआ था। दिनांक क्या थी? 16 जून। 16 जून 2009 को रशिया के एक शहर जिसका नाम क्या था, इस शहर का नाम था येकेटेरिनबर्ग। येकेटेरिनबर्ग में ये सम्मेलन हुआ, पहली जो है BRICS का सम्मेलन हुआ। अभी हाल ही में इसके, ये तो पहला सम्मेलन था, कब हुआ था? 2009 में। और अभी हाल ही में जो सम्मेलन हुआ है वो चौदहवां जो है सम्मेलन हुआ है, मतलब फोर्टीन्थ मीटिंग हो गई है अभी, फोर्टीन्थ BRICS की समिट अभी हाल ही में हुई है और ये वर्चुअल समिट हुई। तो अगर हम बात करें तो इसमें चलता कैसे है, देखिए साउथ अफ्रीका तो इसका हिस्सा बना, लेकिन बाद में बना 2010 में जाकर ये हिस्सा बना। जब 2009 में इनकी ये मीटिंग हुई थी तब दक्षिण अफ्रीका इसका हिस्सा नहीं था। साउथ अफ्रीका की ऑफिशियल एंट्री 2010 में हुई है और 2009 तक ये ब्रिक था, BRIC था, और BRICS से ये BRICS बनने की घटना 2010 में हुई। और उसके बाद हर एक एक देश में इस तरीके से होता है कि जैसे कि रशिया में हुआ तो रशिया के बाद इंडिया में होगा, इंडिया के बाद चाइना में होगा, चाइना के बाद साउथ अफ्रीका में होगा, और साउथ अफ्रीका के बाद फिर ब्राजील। इस तरीके से ये पूरी चीज चलती रहती है। तो पहले सम्मेलन से अभी हम कहां पहुंच चुके हैं? फोर्टीन्थ सम्मेलन तक पहुंच चुके हैं, चौदहवें जो है सम्मेलन तक पहुंच चुके हैं। और मैंने आपको हाल ही में बताया कि जो चौदहवां सम्मेलन था ये 23-24 जून को अभी हाल ही में हुआ और ये वर्चुअली हुआ, ये एकदम आभासी नहीं हुआ, क्योंकि लोग कोविड के कारण ये चीजें, कई मीटिंग्स ऐसी हुई हैं जो वर्चुअल हुई हैं, तो ये चाइना ने इसको होस्ट किया था। तो अगर हम बात करें फोर्टीन्थ BRICS summit कब हुई है? 23 जून को बीजिंग में, 23-24 जून, क्योंकि सब देशों में समय अलग-अलग चलता रहता है, तो 23-24 जून को बताया गया कि भाई ये सारे देश के जो पावर्स थे, बड़े-बड़े लोग थे, हमारे जैसे प्रधानमंत्री, रशिया के प्रेसिडेंट, ऐसे सारे लोग मिले और ये ब्रिक की जो है समिट वर्चुअल मीटिंग हुई। तो पहला सम्मेलन कब हुआ? 2009 में हुआ। कहां हुआ? 16 जून को येकेटेरिनबर्ग में, रशिया में हुआ था। और अभी जो हुआ वो कहां पर हुआ? तो वो तो वर्चुअली हो गया, बीजिंग चाइना से हुआ, लेकिन ये जो है आपका चौदहवां सम्मेलन बताया गया। तो इस तरीके से देखा जाए तो BRICS की स्थापना क्या बोलेंगे, तो 2006 में इसकी स्थापना हुई, 2009 में इसका पहला सम्मेलन 16 जून को हुआ रशिया के येकेटेरिनबर्ग में। और ये जो देश हैं, अब देखिए यहां से आती है बात, अब देखिए यहां पर मैंने आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया था कि अगर हम इनके बीच में देखें तो इनके पास अच्छी खासी जनसंख्या भी है, अच्छा खासा क्षेत्रफल भी है, और ये BRICS पूरे नेशन लगभग 41% विश्व की जनसंख्या को भी जो है दिखाते हैं। मतलब यहां पर जनसंख्या काफी ज्यादा है। ये देशों को अगर हम देखें तो पूरी तरह से विकसित भी नहीं दिखते हैं। जैसे भारत एक विकासशील देश है, एक डेवलपिंग नेशन है, ब्राजील एक डेवलपिंग नेशन है, साउथ अफ्रीका एक डेवलपिंग नेशन है, रूस और चीन की अर्थव्यवस्था काफी मजबूत है इन देशों से, लेकिन इनके बीच में कुछ समानताएं भी थी, तभी तो ये आपस में साथ में आए। जो इनको एक सबसे बड़ी समस्या थी वो जनसंख्या की समस्या थी, बेरोजगारी की समस्या थी, बीमारियों की समस्या थी। इन पांचों देश में एक समानता है, ये सारे के सारे देश डायबिटीज से परेशान है, हार्ट के पेशेंट से परेशान है, इनको डायबिटिक कैपिटल तक कहा जाता है। यहां पर जो है भुखमरी भी है, यहां पर गरीबी भी है। और अगर हम बात करें इन देशों के अंदर एक आंकड़ा निकाला गया था कि भाई कोई व्यक्ति जो एक दिन में लगभग चार डॉलर कमाता हो, तो ऐसा आंकड़ा देखा गया कि भारत उसमें जो है सबसे कम जो ये स्थिति थी, रूस की इसमें सबसे अच्छी स्थिति थी, क्योंकि रूस की जनसंख्या काफी कम और क्षेत्रफल काफी बड़ा है, तो उनके पास काफी संसाधन हो जाते हैं। चीन के पास बात करें तो चीन का आधा से ज्यादा मार्केट जो है पूरे विश्व भर में चीन ने अपने आप को एक दबदबा बना के रखा हुआ है। भारत की बात करें तो भारत की स्थिति थोड़ी सी कमजोर नजर आती है ब्राजील और साउथ अफ्रीका के साथ। तो इन देशों में कुछ समानताएं थी, बहुत सारी बीमारियों से लड़ रहे थे, बहुत सारी जनसंख्या अभी भी है, तो संसाधन जो है सीमित हो जाते हैं। जैसे जैसे आपके पास पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो कहीं ना कहीं ये चीज है, और साथ में अमेरिका को भी काउंटर करना था, तो इस कारण जो है एक संगठन बना जिसको क्या कहा गया, BRICS कहा गया। तो हम उसी की बात कर रहे हैं, समझ में आया होगा आपको कि क्या चीज है। तो इसके पीछे अगर हम देखते हैं तो इकतालीस प्रतिशत जो ग्लोबल पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है ये संगठन। मतलब इन संगठन में पांच लोग नहीं जाते हैं सिर्फ, यहां की पूरी की पूरी जनसंख्या को ये रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, क्योंकि ये तो प्रतिनिधि हैं उस देशों के, तो ये पूरी तरह से उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो BRICS का जो सम्मेलन हुआ अभी चौदहवां सम्मेलन हुआ, तो ये कहाँ हुआ है, China में हुआ है। तेरहवां सम्मेलन अगर हम देखते हैं तो भाई BRICS के सी से पहले कहाँ हुआ होगा, इंडिया में हुआ था। तो थर्टींथ जो मीटिंग थी वो कहाँ हुई थी, इंडिया में हुई थी। इसके अलावा अगर हम बात करें BRICS के, तो इनके कुछ ना कुछ तो उद्देश्य होंगे। तो ये देश कुछ चीजों में तो समानताएं रखते हैं, इस कारण ये साथ में आए, और साथ में आने के बाद ये जो है एक संगठन बन गया जिसको हम BRICS के नाम से जानते हैं। 2010 में साउथ अफ्रीका भी इसमें साथ में आ गया। इसके साथ अगर हमसे पूछा जाए कि भाई इसके वास्तविक क्या-क्या उद्देश्य हैं, तो उस पर भी नजर डाल लेते हैं। तो सबसे पहला जो देश BRICS का उद्देश्य है, इस पर नजर डालेंगे तो ऊर्जा दक्षता। ऊर्जा दक्षता का मतलब होता है एनर्जी एफिशिएंसी। जब आपके पास जनसंख्या ज्यादा हो, संसाधन सीमित हो, तो आपको कोई भी चीज दक्षतापूर्ण करनी पड़ती है। मतलब आपकी जो ऊर्जा दक्षता है, अगर आप एनर्जी का वेस्टेज करेंगे, उसका नुकसान करेंगे, तो आप लोगों को पूरी तरह से व्यवस्थाएं नहीं दे पाएंगे। तो इन सारे देशों के साथ जनसंख्या तो एक चीज ही थी, साथ साथ संसाधनों की भी कमी थी। तो उस चीज को देखते हुए जलवायु को नियंत्रण करना, मतलब क्लाइमेट को कंट्रोल करना, और एनर्जी को बहुत ही एक तरीके से ऑप्टिमम यूज करना, उसका बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल करना, ये एक इनका उद्देश्य है। दूसरा अगर हम बात करें क्षेत्रीय विकास करना, साथ-साथ मिलकर अपनी एक दूसरों की जो अच्छाई है उससे दूसरे देश को फायदा पहुंचाना और जो कमियां हैं उनको एक दूसरे से भरना और अमेरिका को काउंटर करना, यूरोपीय संघ को काउंटर करना, क्योंकि इनके पास तो काफी अच्छी अर्थव्यवस्था है, तो इसलिए ये देश आए। तो इसमें एक कारण बताया गया क्षेत्रीय विकास। क्षेत्रीय विकास का मतलब रीजनल डेवलपमेंट, वहां के क्षेत्रों का विकास हो सके, यह भी इनका एक उद्देश्य था। संसाधनों के उपयोग का अनुकूलन, मतलब ऑप्टिमम यूज, यूज ऑफ रिसोर्सेस, मतलब जो भी इनके पास संसाधन है, चाहे खनिज हो, चाहे पेट्रोलियम पदार्थ हो, चाहे किसी भी तरीके से कोयला हो, और भी कोई चीज नेचुरल गैस हो, तो इन सारी संसाधनों का बहुत सटीक तरीके से उपयोग करना, ऑप्टिमम इस्तेमाल करना और अपनी अर्थव्यवस्था को और ऊपर लेकर जाना। इसके अलावा ये एक कड़ी का काम करते हैं, एक ब्रिज का काम करते हैं। एक ब्रिज क्या करता है, दो चीजों को जोड़ देता है। तो BRICS को बनाने के लिए भी यही चीज थी कि भाई जो विकसित देश हैं और जो विकासशील देश हैं, जो डेवलप्ड नेशंस हैं और जो डेवलपिंग नेशंस हैं, उनके बीच में ब्रिज बन पाए, उनके बीच में पुल बन पाए, तो ये कड़ी का भी काम करता है BRICS और यही एक उसका उद्देश्य है। इसके अलावा जो व्यापार रोध है, व्यापार रोध का मतलब होता है ट्रेड बैरियर। एक दूसरे के बीच में जो ट्रेड कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, उसमें कई तरह की बाधाएं आ रही हैं। एक देश कभी दूसरे देश को सामान बेचता है तो उतना महंगा हो जाता है कि वो देश का सामान बिक ही नहीं पाता, तो उसकी अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। तो इनका एक उद्देश्य रहा कि भाई हम सारे देश जो हैं वो एक संगठन है, तो हमारे देश की जो भी वस्तुएं हैं वो एक तरीके से कोई भी ट्रेड बैरियर्स ना हो उनके ऊपर, कोई भी तरह का व्यापार, व्यापार रोध ना हो और वो आसानी से एक देश से दूसरे देश में बेचे जा सके सटीक दामों पर और एक दूसरे को हम जितना अच्छे से फायदा पहुंचा सकते हो ये किया जाए। तो ये उद्देश्य के साथ BRICS चालू किया गया था। अब ये तो बात हुई कि ये उद्देश्य है। कई बार आप देखते हैं कि आप कोई मिशन चालू करते हैं, कोई थॉट चालू, कोई स्कीम चालू होती है, तो उसके पीछे यही चीज रहती है कि भाई उसका उद्देश्य बहुत अच्छा होता है, लेकिन वो उद्देश्य लोगों तक पहुंच रहा है, उससे फायदा हो रहा है कि नहीं, इस पर भी हम थोड़ी सी समीक्षा करेंगे। इसके अलावा इसके कुछ क्षेत्र भी हैं, तो इसके मुख्य सहयोग क्षेत्र कौन से हैं उस पर भी बात करेंगे। तो ये पांच क्षेत्रों पर विशेष तौर पर ध्यान देते हैं। ये सारे देश आपस में मिलकर क्यों आए कि एक बेसिक प्लेटफॉर्म पर काम कर सकें और लोगों तक ये सारी व्यवस्थाएं पहुंचा सकें जो इन देशों के नागरिक जो है झेल रहे हैं। तो इनके मुख्य सहयोग क्षेत्र, अगर इनके मेन कॉपरेशन एरियाज देखे जाएं तो सबसे पहली चीज थी अर्थव्यवस्था और फाइनेंस, जिसको अर्थव्यवस्था मतलब इकोनॉमिक्स और फाइनेंस मतलब वित्त की बात करें, और इनके द्वारा जो है एक बैंक भी बनाया गया जिसको 2014 में आपने एक बैंक सुना होगा जिसको न्यू डेवलपमेंट बैंक कहा जाता है, जिसको BRICS डेवलपमेंट बैंक भी कहा जाता है, शंघाई में खोला गया था। तो ये इसी के द्वारा चालू किया गया। BRICS देशों ने आपस में मिलकर कि हम एक दूसरे की अर्थव्यवस्थाओं को बढ़ाएं, वहां पर देश के अंदर हो रहे कोई भी तरह के ऐसे प्रोजेक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने के लिए हमें अर्थव्यवस्था मजबूत करनी होगी। तो इस तरीके से ये देश मिलकर एक बैंक भी बनाया जिसको न्यू डेवलपमेंट बैंक कहा जाता है। तो अर्थव्यवस्था और वित्त के अंतर्गत अगर हम बात करेंगे तो हमें मिलेगा न्यू डेवलपमेंट बैंक को संस्थापित किया और आकस्मिकता आरक्षित व्यवस्था की, मतलब इमरजेंसी फंड का भी जरूरत पड़े एक दूसरे देशों को तो वो हम प्रदान कर सकें। इसके अलावा स्वास्थ्य, क्योंकि देखा जाए तो भाई स्वास्थ्य, मैंने बताया था कि इन देशों के अंदर एक बहुत बड़ी समस्या है डायबिटीज, डायबिटिक कैपिटल बनते जा रहे हैं। का, काफी ज्यादा लोग यहाँ टाइप टू डायबिटीज, जिसको डायबिटीज मेलाइटस कहा जाता है, उससे ज्यादा सफर करते हैं। तो इन्होंने एक, एक जो है कॉमन मंच बनाया, एक सामान्य मंच बनाया कि ताकि हम इन चीजों पर भी जो है बेहतर और हो सके। तो रोग के खिलाफ लड़ाई पर संयुक्त अनुसंधान और विकास पहल को बढ़ावा देने के लिए क्षय रोग अनुसंधान नेटवर्क की स्थापना करी। टीबी के लिए इन्होंने बहुत ज्यादा स्थापना करी है। डायबिटीज पर अभी इनकी रिसर्च चल रही है। इसके अलावा विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार, जिसको इनोवेशन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की फील्ड की बात करें तो इन देशों में बहुत सारी चीजें समय समय होती रहती हैं। जानकारी के आदान प्रदान और अनुसंधान परियोजनाओं के लिए संसाधनों की उपलब्धता में ठोस परिणाम प्राप्त हुए, ये भी चीज इन लोगों ने साथ में करी। साथ साथ सुरक्षा के ऊपर आतंकवाद, जैसे पाकिस्तान जो है कहीं ना कहीं इनके आसपास लगता है। इसके अलावा जितने भी आतंकवादी जो घटनाएं हैं इनको भी लेकर इनका एक जो है स्टैंड रहा। उसमें देखने मिलता है कि चीन का झुकाव थोड़ा सा इसके तरफ नहीं है, लेकिन तो भी एक जो मुख्य सहयोग क्षेत्र था वो इसमें सुरक्षा भी था। तो अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा खतरों और अंतर्राष्ट्रीय अपराधों के खिलाफ लड़ाई में सहयोग किया, जैसे नशीले पदार्थों की तस्करी, साइबर मामले, मनी लॉन्ड्रिंग, भ्रष्टाचार और आतंकवाद। इसके अलावा बिजनेस, क्योंकि देखा जाए तो अर्थव्यवस्था एक बहुत बड़ी चीज हो जाती है, तो इन्होंने पांच क्षेत्रों का जो है सहयोग क्षेत्र बनाया, जिसमें आपका क्या है तो अर्थव्यवस्था भी है, मतलब इकोनॉमिक्स से रिलेटेड जो उनकी इकोनॉमी है, फाइनेंस है, हेल्थ की बात कर रहे हैं, सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी इनोवेशन की बात कर रहे हैं और आपका बिजनेस की बात कर रहे हैं। मतलब व्यापार भी हो गया, सुरक्षा भी हो गई, स्वास्थ्य भी हो गया, अर्थव्यवस्था और वित्त भी हो गया, और साथ साथ विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार की भी बात हो रही है। तो व्यापार में क्या है तो पांच देशों के व्यापार समुदाय को करीब लाने के लिए BRICS बिजनेस काउंसिल और बिजनेस फोरम को स्थापना करी, जबकि जानकारी साझा करे और नए व्यवसाय अवसरों की तलाश करने के लिए भी ये जो है प्लेटफॉर्म बनाया गया कि, कि आपस में जो है सारे देश मिले और एक तरीके से अपने आप को विकसित करने के लिए अलग-अलग तरीके के कदम उठाएं। तो ये भी इनके मुख्य सहयोग क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया था कि न्यू डेवलपमेंट बैंक ये 2014 में खोला गया और 2014 में ये जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है ये पहल किसकी है तो BRICS देशों की है। इसमें एक बहुत बड़ी भूमिका रही हमारे पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी की। डॉक्टर मनमोहन सिंह का भी इसमें बहुत बड़ा रोल रहा न्यू डेवलपमेंट बैंक बनाने के लिए, वो खुद भी एक अर्थशास्त्री थे। तो इसकी जो ब्रांच है वो शंघाई में है। इसके जो पहले चेयरमैन भी बने वो भी एक भारतीय थे, के वी कामत। अभी भी एक भारतीय इसके वाइस प्रेसिडेंट है, अनिल जी करके हैं। इसके अलावा अभी जो इसके प्रेसिडेंट हैं या चेयरमैन हैं वो मार्कस प्राडो है, जो ब्राजील से बिलोंग करते हैं। जो उसके पहले चेयरमैन थे ये थे के वी कामत।
इनका नाम के वी कामत जी है और अभी जो है इनका नाम है मार्कोस प्राडो। ये ब्राजील से बिलोंग करते हैं और न्यू डेवलपमेंट बैंक के ही जो है चेयरमैन है ये। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसकी कुछ ना कुछ तो सीमाएँ हैं। ब्रिक 2006 में बनने के बाद 2022 में 14 सम्मेलन कर चुका है, लेकिन इससे बहुत ज्यादा फायदा अभी देखने नहीं मिला है। तो इसकी क्या ऐसी कमियाँ रह गई हैं, क्यों इसके लिमिटेशंस क्या हैं, उन पर भी चर्चा करते हैं। उसका सबसे बड़ा एक कारण है डोमिनेंसी ऑफ चाइनीज इकोनॉमी। देखा जाए तो किसी भी संगठन का बनना मतलब क्या होता है कि सब आपस में जाकर संगठित हो। संगठित होने का मतलब एक टीम होती है, उस टीम में कोई बहुत अच्छा खेलता है, कोई थोड़ा उससे कम अच्छा खेलता है, लेकिन टीम का मतलब होता है कि सारे लोग मिलकर एक दूसरे को सपोर्ट करें और आगे बढ़ाएँ। लेकिन इसमें थोड़ा सा कम देखने मिलता है क्योंकि ये जो है ब्रिक जो है वो सारे देशों का एक तरीके से म्यूचुअल कॉर्पोरेशन ना दिखते हुए China का डोमिनेंसी अलग दिखती रहती है। China की डोमिनेंसी मतलब China जो है यहां पर चीन का जो है दबदबा ज्यादा देखने मिलता है, चीन की अर्थव्यवस्था भी ज्यादा है। चीन का अगर हम बात करें तो चीन का जो फॉरेन रिजर्व है उसमें भी ज्यादा है, डेप्थ में भी अलग देखने मिलता है। इसके अलावा कई क्षेत्रों में ये इन देशों के साथ कंपटीशन करते हुए दिखता है। जैसे भारत के अंदर कई तरह की फसलें होती हैं, जूट की बात करें, भारत में जूट का बहुत बड़ा जो है फैक्ट्रीज है। तो अगर देखा जाए तो ये देश अगर आपस में मिलकर आगे जाना चाहते हैं तो ये आपस में कंपटीशन नहीं करेंगे, लेकिन देखने मिलता है ये आपस में ही कंपटीशन करते हैं। ये भारत से आगे निकलना चाहते हैं, ये रूस से निकलना चाहते हैं। जैसे चीन की बात करें तो चीन जैसे डिफेंस इक्विपमेंट में चाहता है कि उससे दूसरे देश खरीदें, Russia चाहता है उससे दूसरे देश खरीदें। अगर इनके बीच में अगर देखा जाए तो कुछ चीजों की कमी भी है, जैसे इनके कल्चर जो है, इनकी संस्कृतियां एक दूसरे से मैच करती हुई नहीं दिखती, तो ये एक मंच पर होते हुए भी एक मंच पर दिखते नहीं है। तो इसके भी कुछ चीजें आप बता सकते हैं कि भाई BRICS देशों के प्रभाव को सीमित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, कौन-कौन से ऐसे एजेंट हैं जिनके कारण ये बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो उसके अगर हम कारक को देखें तो चीनी अर्थव्यवस्था का दबदबा देखने मिलता है कि भाई हर जगह China है, China अपने आप को डोमिनेट करता रहता है। अगर न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करें वो भी शंघाई चीन में ही है। जो भी डिसीजंस होते हैं वो China अपने आप को आगे रख के करता है, पैसा भी उसके पास ज्यादा है, उसमें उसका हिस्सा भी ज्यादा हो जाता है। दूसरा अगर हम बात करें तो BRICS देशों में आपसी आर्थिक हितों की कमी है, ये एक दूसरे को बढ़ाने की जगह आपस में ही कंपटीशन कर रहे हैं। कुछ प्रमुख क्षेत्रों में सदस्य बहुत समान है, बहुत समान मतलब इन के यहाँ कुछ चीजें होती हैं वो एक जैसी ही होती हैं, जैसे कपड़े की बात करें, फसलों की बात करें, डिफेंस में अगर Russia और China की बात कर लें तो ये आपस में आ जाते हैं, ये भी एक कमी है जिसके कारण ये आगे नहीं बढ़ पा रहे। इसके अलावा BRICS राष्ट्र बाजारों में प्रतिस्पर्धा करते हैं। ये जो है अगर हम बात करें तो ये आपस में जितना व्यापार करना चाहिए उतना नहीं कर रहे हैं। इनका अमेरिका के साथ ट्रेड ज्यादा हो रहा है, अमेरिका को वस्तुएँ बेच रहे हैं, यूरोपीय संघ को बेच रहे हैं। भारत और Russia की बात करें, भारत ही अगर हम यहां पर बात करें तो भारत अमेरिका के साथ ज्यादा व्यापार कर रहा है, साढ़े छह प्रतिशत है। वहीं पर अगर देखा जाए तो ये जो चीन है, चीन साढ़े बारह परसेंट कर रहा है, साढ़े छह की बजाय। तो ये आपस में एक संगठन बनाने का मतलब ही यही हुआ कि हम एक मंच पर आएं और अपनी अर्थव्यवस्थाओं को और मजबूत करें, ना कि हम दूसरे देशों में अपना सामान बेचें और उनसे ही प्रतिस्पर्धा करें। तो ये एक प्रतिस्पर्धा यहां पर कंपटीशन चल रहा है, जिसके कारण BRICS की नाकामी या फिर लिमिटेशंस को हम बोल सकते हैं कि मिलने से सारी चीजें नहीं होती हैं, ये छोटी-छोटी चीजों से ही किसी की भी अर्थव्यवस्था बढ़ती है, जो यहां पर कमी देखने मिलती है। इसके अलावा संस्कृति में विविधता तो है ही। अगर भारत की संस्कृति की बात करें, चीन की संस्कृति की बात करें, रूस की संस्कृति की बात करें, ब्राजील एक अलग-अलग जोन के देश हैं। कोई जो है अगर हम बात करें तो अगर ब्राजील की बात करें तो यहां जनसंख्या ज्यादा है, बीमारियां ज्यादा हैं, लेकिन यहां की जो कल्चर है, संस्कृति है, वो हमसे भिन्न है। हमारा अगर ज्योग्राफिक लोकेशन की बात करें, भौगोलिक स्थिति की भी बात करें तो भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में आता है। अगर ब्राजील को देखें तो दक्षिणी गोलार्ध वाला क्षेत्र में ज्यादा आता है। अगर Russia की बात करें, Russia का जो क्षेत्र है वो बहुत ज्यादा हायर लैटिट्यूड्स पर है, मतलब ऊंचे जो आपके अक्षांश रेखा है उसके पास पड़ता है। चीन की जो स्थिति है वो अलग है, दक्षिण अफ्रीका बिल्कुल अलग हो जाता है। तो इनके बीच में संस्कृतियों की भी विविधता है, धर्मों की भी विविधता है, इनके जो कॉमन ग्राउंड होने चाहिए उनमें भी अंतर है। इसके कारण ये सारे कारक जो हैं इनमें बाधा पहुंचा देते हैं। अगर ये इन चीजों पर ध्यान देने लगेंगे तो BRICS जिस उद्देश्य से बनाया गया था, जिसमें अमेरिका को काउंटर करना था, उसकी कमी देखने मिलती है, ना कि ये अमेरिका को ही बहुत सारी चीजें। आप देखिए तो अमेरिका की कितनी सारी कंपनीज हैं जो चीन में अपना बेस बनाकर रख रही हैं, वहां पर मैन्युफैक्चरिंग कर रही हैं, ना कि ये देशों ने कोई म्यूचुअल कॉपरेशन करके रखा है कि हम आपस में मिलकर जो है इस चीज को करेंगे, काउंटर करेंगे। तो ऐसी देखने को कमी मिलती है, अपना फायदा जहां मिलता है वहां पर वो देश आगे निकल जाता है। तो BRICS के अंदर ये कुछ कमियां हैं जो आप एग्जाम्स में बता सकते हैं। तो होप ये एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। वीकली ये एनालिसिस मैं लेकर जरूर आऊंगा। आपको ये सीरीज कैसी लगी, आज का सेशन कैसा लगा है, ये आप तो कमेंट सेक्शन में बताएंगे ही। साथ साथ इस लेक्चर को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करेंगे और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीक एक और नई ऑर्गेनाइजेशन के साथ। कोई और डाउट्स होंगे इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड करेंगे। और कोई सजेशन होंगे comment section is open for you. Thank you very much for watching this. Have a great day.